ओम शान्ती पंधरासाद 2030 की मुरली है मुख्य रूप से बाबा ने कहा तुम बच्चे ऐसा कभी नहीं कह सकते क्योंकि तुम अभी इश्वर के सम्मुख बैठे हो तो अभी जल्दी करो अभी हम घर चले यहां तो बहुत दुख है यह तुम अभी नहीं कह सकते फिर कहा बाब को अपनी अवस्था का समाचार खुले दिल से दो खुली वा सच्ची दिल में ही बाब की याद टिक सकती है आगे कहा स्कॉलर्शिप लेने के लिए अच्छी रीती पढ़ना है तक्त नशीन बनने की दोर लगानी है कर्म करते याद में रहना है हम रुहानी यात्रा पर है इसलिए और सब की याद बुद्धी से निकाल बाब की याद में निरंतर रहना है याद का रेजिस्टर ठीक रखना है अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से बाबा ने कहा मीठे बच्चे बाब को अपनी अवस्था का समाचार खुले दिल से दो खुली वा सची दिल में ही बाब की याद टिक सकती है प्रश्ण है इस समय छोटे बड़े सब की बानप्रस्थ अवस्था होते भी तुम कौन से बोल मुख से नहीं कह सकते हो उत्तर बाबा अभी जल्दी करो अभी हम घर चले यहां तो बहुत दुख है बाबा कहते तुम बच्चे ऐसा कभी नहीं कह सकते क्योंकि तुम अभी इश्वर के सम्मुख बैठे हो अभी तुम्हें शीतल गोद मिली है इस समय तुम उँचे ते उँचे बने हो सत्युग में डिग्री कम हो जाएगी दैवी संतान बनेंगे इश्वर यह नहीं इसलिए तुम जल्दी नहीं कर सकते गीत तुम्हारे बुलाने को जी चाहता है ओम श्यांती मीठे मीठे बुलाने वाले बच्चों ने अब जाना भक्त भगवान को बुलाते है अब तुम भक्त तो नहीं ठहरे तुम हो बच्चे बच्चे तो याद भी करते है लिखते भी है के बाबा हम सम्मुख सुनने चाहते है निमंत्रन देते रहते हैं बाबा आपसे सम्मुख सुने अब सिवाए ब्रम्हा मुख के डारेक्ट सुनना तो मुश्किल है बच्चे जानते हैं बाबा कल्प पहले मुआफिक आये हुए है ब्रम्हा मुख वन्शावली ब्रामन कुल्भूशन नाम कितना अच्छा दिया हुआ है ब्रम्हा कुमार कुमारियां तो बहुत है उन्हों को ज्यान मिला हुआ है परमपिता परमात्मा जो ज्यान का सागर है उनको ही सुख का सागर भी कहा जाता है गाया भी हुआ है दुख हरता सुख करता वो तो शिब बाबा ही है नाम कितने भिन्न भिन्न दिये है गायन तो बहुत है न गाते हैं हर हर अर्थात दुख को हरो भगवान के लिए ही गाते है परंतु भगवान का पता ना होने कारण ब्रह्मा विश्नु शंकर के लिए कह देते हैं देव देव महादेव, शिव को भूल शंकर के लिए कह देते, हर हर महादेव, ब्रम्हा और विश्नु को महादेव नहीं कहेंगे, वो तो दोनों स्थूल पार्ट में आते हैं, शंकर शुक्ष्म वतन में ही रहता है, दुख हरने वाला, पतित पावन तो एक निराकार भगव शंकर को पतित पावन नहीं कहेंगे, महिमासारी एक की है, विश्नु के दो रूप लक्ष्मी नारायन वा राधे क्रिश्न है, उनका अलग अलग जन्म होता है, विश्नु अवतरन भी गाया हुआ है, चतुर्भुज दिखाते हैं, परन्तु यह किसको पता नहीं है, कि पह पहले लक्ष्मी नारायन स्वर्ग में प्रिंस प्रिंसेज राधे क्रिश्न बनते हैं, यह तुम ही जानते हो, यह भी जानते हो, माया का बड़ा भारी तुफान सुक्ष्म में आता है, माया भुला देती है, बहुत तुफान लाती है, कोई भी बात खुली दिल से बच्च पूछते रहे तो प्रश्ण का उत्तर मिल सकता है तूफान भी अनिक प्रकार के आते हैं स्वप्न छीची बिकल्प अनिक प्रकार के आते हैं आंधी तूफान को कहा जाता है अब यहां ब्रह्मातो नामी ग्रामी है बाकी भी बाबा ने प्रवेश किया है तो बहुत नामी ग जैसा जैसा मनुश्यों का देश वैसा वेश भी होता है अभी तो देखो कोई लूले लंगडे कोई कुपजा किसकी आँख नहीं होगी वहां तो नेच्रल ब्यूटी है क्योंकि पांच तत्व भी सतु प्रधान है तो यह ज्यान सम्मुक सुनने के लिए बच्यां बुलाती ह गीतों में भी कुछ ना कुछ ठीक है जैसे देवता धरम प्राय लोप है फिर भी मंदिर यादगार तो है ना यादगार सभी धरम वालों का है यहां तुम बच्चे ही समझते हो बरोबर उंच ते उंच एक निराकार भगवान को कहा जाता है उनका ही गायन है और है भी गम युग जब आत्माएं और परमात्मा मिलते है आत्मा तो बहुत है ना बृद्धी होती रहेगी अभी तुम बच्चे सम्मुक सुन रहे हो औरों की भी दिल होती है सम्मुक सुने यहां आ नहीं सकते बांधेलिया है और कोई भी सतसंगों में जाने लिए कभी किसको मना नहीं करते बंबई में गीता सुनाते है कोई भी धरम वाले जा सकते है फीस नहीं है भिन भिन गुरू पास जाते रहते है के कहां से सहज रास्ता मिल जाए मुक्ती और जीवन मुक्ती के रास्ते का किसको पता नहीं है इसलिए बहुत ढूंडते है यहां तो कोई गुरू गोसाई है नहीं, ब्रम्हा कुमार और कुमारिया बस, महात्मा कोई नहीं, जैसे तुम हो, वैसे यह दादा है, फर्क कुछ नहीं है, वेश आदी में कोई फर्क नहीं है, यह शाल आदी भी कभी उतार देता हूं, परंतु ड्रामा अनुसार यह जैसे ओफिशल ड्रेस है, ड परेस को तो देखना नहीं है, बुद्धी शिप बाबा तरफ चली जाती है, और सभी मनुष्य शरीर को देखेंगे, तुम अपने शरीर को भी भूलते हो, और इस दादा के शरीर को भी भूलते हो, देही अभिमानी बनना है, इनके शरीर को नहीं याद करना है, शिप हमको राजयोग सिखलाते हैं वही नौलेजफुल त्रिकाल दर्शी है आदी मध्य अंत का राज इस समय बैट सुनाते हैं बुडियों आदी के लिए भी बड़ा सहज है उन स्कूलों में तो बुडियाएं कुछ समझ न सके यह सब के लिए सहज है बाप सिर्फ कहते हैं मुझ कहो बहुत करके बानप्रस्त के बाद ही गुरू का मंतर लेते हैं परन्तु अभी तो बाप कहते हैं सारी पुरानी दुनिया का विनाश होना है बुढ़े जवान छोटे सबकी बानप्रस्त वस्ता है ऐसे तो और कोई कहना सके कहेंगे सब का मौत लाने तैयार हुए हो क्या हाँ मौत तो सबका होना ही है कोई कोई कहते हैं बाबा यहां अजुन कब तक रहेंगे हम जल्दी जावे यहां बहुत दुख है आगे चल कर भी ऐसे ऐसे कहेंगे बाबा कहते हैं ऐसे क्यों कहते हो अरे इस समय तो तुम इश्वर के सम्मुख हो फिर तो डिग्री अभी यह शीतल गोद अच्छी है, वहां स्वर्ग तो होगा ही शीतल, परंतु यहां तो तत्ते अर्थात गर्म को भी शीतल बनाया जाता है, तो वो अच्छा रहता है, ऐसे नहीं के अभी जल्दी करो, अभी तो हम उँचते उँच है, नामाचार ही सारा इस समय का है, स्रिष्टी के आत्माओं की दिल लेने वाला है बाप, दिल वाला मंदिर सभी के लिए है, आत्मा शरीर द्वारा पुकारती है, बाबा, आओ, आकर हमको नया बनाओ, हम पुराने हो गए हैं, आत्मा और शरीर दोनों ही पुराने हैं, आत्मा बुद्धी हीन अंधी बनी है मनुष्य को थोड़े ही अंधा कहा जाता है आँखे तो है ना परंतु बुद्धी अंधी है आत्मा में जो बुद्धी है याद करने की वो बिलकुल भूल गई है तो गोपी काए कोई कहां कोई कहां से बुलाती है बांधिली गोपी काए छोटे छोटे गाउं से बुलाती रहती है बाप समझाते हैं बच्चे सत्यूग में ग्रिहस्त आश्रम था पवित्र था अभी तो विश के लिए कितना हैरान करते हैं यह नहीं समझते कि यहां निर्विकारी बनाया जाता है निर्विकारी बनने से फिर क्या बनेंगे वो हो भी पता नहीं सन्यासी भी पवित्र बनने लिए भागते हैं परन्तु उनको यह पता नहीं कि हम पवित्र बन पवित्र दुनिया में जाएंगे इन बातों को वो मानते ही नहीं इस समय इतना दुख है जो समझते हैं इसे मुक्ती अत्वा मोक्ष अच्छा है बाबा ने समझाया है ड्रामा में मोक्ष किसको मिलता ही नहीं है अभी तुम जानते हो बाब कहते हैं सिर्फ इतना याद करो कि 84 जनम पूरे हुए अब बाबा आया है लेने लिए बाब को याद नहीं करेंगे तो तुफान बहुत लगेंगे विवेक भी कहता है निरंतर याद करना बड़ा मुश्किल है भल बाबा कहते हैं तुम कर्म योगी हो परंतु देखा गया है कर्म करने के समय याद भूल जाती है ऐसी अवस्था को पाने में टाइम लगता है इसमें बहुत पुर्शार्थ करना होता है कॉलिज में पुर्शार्थी बच्चों को राद दिन पढ़ने की होबी रहती है कोशिश करते हैं गॉवर्मेंट से स्कॉलर्शिप ले ले वे बहुत माथा मारते हैं फिर बड़े खुश होते हैं यहां भी बाप कहते हैं तुम अच्छी रीती पढ़कर स्कॉलर्शिप लो पहले पहले तक्त नशीन बन जाओ दोड़ी लगानी चाहिए तुम जानते हो अभी बाप सम्मुख बैठे हैं डायरिक्ट इस रत में बैठ बच्चे बच्चे कह बात करते हैं ब्रह्म्हा का तन तो मुकरर है बाप कहते हैं मैं आत्माओं से बात करता हूँ तुम पुकारते थे बाबा आओ अब मैं आया हूँ तुम आत्माई भी निराकार हो हम भी निराकार है तुम भक्ती मार्ग में भिन्न भिन्न नाम रूप देश काल धारन कर याद करते आये हो अब सम्मुक तुम से बात कर रहा हूँ तुमको तो अपने शरीर का आधार है हमको यह लोन लेना पड़ता है बाप बच्चों को कहते हैं अब यह पुराना चोला छोड़ना है नाटक पूरा हुआ अब निरंतर बाप को याद करने की कोशिश करो अगर और कुछ याद पड़ता रहेगा तो फिर सजाय खानी पड़ेगी जितना हो सके औरों की याद निकाल दो यात्रा पर जाते हैं तो बुध्धी में वही याद रहती है बस हम शिनात दोरे जाते हैं तुम्हारी है सच्ची रुखानी यात्रा आत्मा पर्मात्मा के साथ योग लगाती है फिर शरीर निर्वाह अर्थ करम करने लिए यहां आते जाते हैं कहां भी हो याद रहनी चाहिए तुम जानते हो भगवान सर्वव्यापी नहीं वो तो बाप है और बाप से तो वर्सा मिलता है सर्वव्यापी कहने से कोई मतलब ही नहीं निकलता बाप को तो वर्सा देना होता है उनको यह आश नहीं रहती कि मुझे वर्सा मिलना है आश रहेगी बच्चों को वर्षा देना है इस बाप की भी दिल में है हमको वर्षा देना है बाप और बच्चों का संबंध है बच्चों को वर्षा लेना है बाप को देना है बाप फिर क्या लेंगे? उनको देना होता है सची आत्मा पर साहिब राजी होता है तो कितना सच्चा बनना चाहिए परन्तु सभी बच्चे होना तो वर्षा देने वाले बाप को याद करना चाहिए कच्चे बच्चों को याद नहीं रहता है शरीर निर्वा अर्थ भल करम करो फिर फुर्सत के समय बाप को याद करो याद की यात्रा का रेजिस्टर तुम्हारा ठीक होता जाएगा तो खुशी रहेगी मनुष्य को जो आदत पढ़ती है वो बृद्धी को पाती है बृद्धी में रहना चाहिए हमारे 84 जनम पूरे हुए अब नाटक पूरा हुआ अभी हम जाते हैं अपने घर इसलिए बाप कहते हैं मुझे याद करो गीता में भी दो बार मनमना भव लिखा हुआ है कुछ-कुछ बाते आटे में लून है अन्य धर्म वालों के कई चित्र आदी नहीं रहते हैं तुम्हारे चित्र हैं ब्रह्मा का भी अजमेर में चित्र है ब्रामणों में भी बहुत प्रकार के हैं भिन भिन नाम रखे हुए हैं भाशाय देखो कितनी है बच्चे जानते हैं हमारी राजधानी में एक ही भाशा होगी वहां की भाशा ही और है संस्कृत आदी नहीं होती है बच्चिया वहां की भाशा आदी सुनाती थी अब तुम बच्चों को खुशी रहनी चाहिए हम राजधानी स्थापन कर रहे हैं फिर वहां अपनी भाषा होगी यहां की भाषाए वहां नहीं हो सकती ड्रामा की नून धनुसार फिर वही अपने महल आदी बनाएंगे कल्प पहले मौफिक यहां यह ब्रिटीश गॉवर्मेंट ने न्यू दल ही बनाई न तुम जानते हो हम देली नाम नहीं रखेंगे यहां पुरानी दुनिया तो खतम होनी है हमको नए ते नए दुनिया चाहिे वहां तो हीरे जवारों की महल बनेंगी अभी तो वह महल नहीं है बुद्धी कहती है हम बहुत फस्वास महल बनाएंगे यह तो छीछी दुनिया है ऐसी ऐसी आपस में बाते करनी चाहिए बहन जी, भाई जी हम तो जाएंगे फिर आकर अपनी राजधानी संभालेंगे ऐसे लिवास पहनेंगे आगे जेवर आदी सब सच्चे पहनते थे लक्षमी नारायन के मंदिर में कितने जेवर आदी होंगे शिव का मंदिर क्या होगा शिव का लिंग भी हीरो का बनाते हैं यह भी समझने की बाते हैं हमारे शिबाबा के मंदिर को बरोबर मुसल्मानों ने आकर लूटा है जो भक्ती मार्ग के शुरू में बनाया था तुम जानते हो द्वापर युग से शिब बाबा के मंदिर बने है आप यही पूज्य से फिर पुजारी बन जाते हैं पहले पहले सोमनात का मंदिर बना है सोमरस कहा जाता है नौलिज को नौलिज देने वाला बाब है जिससे तुम धन्वान बनते हो फिर उसी धन से तुम बाब का मंदिर बनाते हो पूजा भी तो होगी न घर घर में मंदिर बनाते है तुम जानते हो जब भक्ती मार्ग शुरू होगा तो फिर हम पुजारी बन मूर्ती आदी बनाएंगे तुम बच्चे जानते हो हम अभी आशिक बने हैं माशुक परमात्मा के उनसे वर्सा लेने लिए वो विकार के लिए आशिक होते है यह फिर आत्मा परमात्मा माशुक की आशिक होती है देखते हो सभी भक्त उनको याद करते हैं उस माशुक की महिमा बड़ी भारी है आशिक जो पतित बन गए है उन्हों को पावन बनाते हैं आत्मा ही पतित आत्मा ही पावन बनती है अच्छा मीठे मीठे सी किलधे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निग रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते और हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाब दादा को याद प्यार गुड मॉर्निग और नमस्ते बाबा नमस्ते धाना के लिए मुख्य सार पहला स्कॉलेशिप लेने के लिए अच्छी रीती पढ़ना है तक्त नशीन बनने की दौर लगानी है करम करते याद में रहना है दोसरा हम रुहानी यात्रा पर है इसलिए और सबकी याद बुद्धी से निकाल बाब की याद में निरंतर रहना है याद का रेजिस्टर ठीक रखना है वर्दान है आज का निरंतर योगी और पवित्रबन सर्व विकारों को बिदाई देने वाले शक्ती स्वरू, पूज्य स्वरू भव बिस्तार है बाब द्वारा सभी बच्चों को मुख्य दो वर्दान प्राप्थ होते हैं एक सदा योगी भव दूसरा पवित्र भव जो यह वर्दान जीवन में सदा अनुभव करते हैं वो दो चार घंटे के योगी नहीं होते लेकिन निरंतर के योगी होते हैं पवित्र भी कभी कभी नहीं सदा पवित्र और सर्व विकारों को बिदाई देने वाले ऐसे नहीं कभी क्रोध या मुह आ गया कोई भी विकार स्मृती स्वरूप बनने नहीं देगा तो ऐसे योगी ही शक्ती स्वरूप है और सदा पवित्र रहने वाले पूजय स्वरूप है स्लोगन सदा ज्यान सूर्य के सम्मुख रहो तो भाग्ये रूपी पर्चाई आप के साथ है अच्छा ओम शान्ति झाल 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 झाल